गुड मॉर्निंग होगी आज तारीक है 29 फरवरी याने मेले का दिन है खशी का दिन है भाईया भाईया मॉर्निंग तो गुड है ही लेकिन आज तारीक कौसी है अज तो मेले का दिन है मैं तो आज बच्चा वनक नना मुनना छोटा बच्चा और यह रहा मेरा ननना मुनना गुड्ड़ा यह कौन है मेरे घर में इतना बड़ा पहार कहां से आया यह तो मेरे इस भादू वाले गुड़े की माँ है यह सिर्फ एक गुड़ा है मैंने कुछ नहीं किया मुझे छोड़ दो प्लीज मुझे छोड़ दो प्लीज कौन हो आप मैं तेरा भाईया हूं कितना डर गया था बिल्ला बनेगा दिमाग की बत्ती जल गई क्या धासो आइडिया है नहीं दिमाग की बोतल में आज अपन बिल्ला बनेगा आज ओ भीड़ू वाख धिल्ले इलाही बिलालुद्दिन आओगी पधार रहे है अच्छा भीड़ू लो बिल्ले की तैयारी तो एकदम जोर में जालो वे भीड़ू चलो सीडी के पास चलते हैं ओई तु यहां क्या कर रहा है हाई मामू मैं सीडी बन करने आये लाओ ओई यह क्या कर दिया कोक्रोज गैंग अमार रहे लगता है इससे समझारा पड़ेगा मोगी तेना दीमाग खराब है जो मेरी तयारी दिश में आ रहा के हैं अच्छा है वह क्या केक बना है भाईया आपको क्या हो गया तो फिर आ गया छोड़ मैं ही चला जाता हूं अब मेरे पीछे मता आना अब बहुत भूब लगी है चलो बाहर चलके खाने के लिए कुछ ढूनता हूं अरे हज्जा मेरी नाग परसे आती कहा है रुक मिले गई अब कहा जाएगी केक आ गया केक जल्सू भी क्या याद करेगा चलो बई यहां आने का एक पाइदा तो हुआ केक खाऊंगा बहुत टेस्टी बना है अरे हां में तो डेक नगए कितना टेस्टी है चप चपलू टपलू अल्ला मॉल वा केड़ो वाला केक यह क्या केक के साथ साथ कौकरोचो को भी खा गया सॉरी फैग दिया अपने तो बैंड बज़ें बीडू मेरा केक कहा गया नहीं चोड़ूंगा मेरा को किसने उटाया अरे चोटू कहा गया चोटू कहा लेया मेरा चोटू लगता है सुनते सुनते यह भी बिल्ले के घर माँच जाएगी अच्छा है बीडू मेरे दिमाग की बत्ती चले लिए सुनू चलेगा ना आई रहा बापा पहुंच कई बिल्ले के घर चोटू शरू यही कई है मैं एक नन्हा मुन्ना बच्चा हो बहुत शरारत करता हो गुड़े से खेलता हो मामू भुट्टा इदर दे अब आएगा मजा ए मम्मी भानू किस ने बुलाया यह देख अभी हम लोग तेरे बेटे की बैट बजा रहे ले मेरे चोटू को मारा तू भी ने मुझे चक्कर क्यों आ रहा है निकल ले फिडू एक के गया दूसरा आ गया अब इसे मैं आराम सिखाओ तो अरे यह तो भानू के रूप में भाईया है यह लीजे के तू तो आ गया मुझे क्यों मारा यह तो गया पर मेरा चोटू कहां गया चोटू ओ यह कैसी आवास थी किसे बड़ी आप कौन आ गया खोल रहा हूं दर्वाशा भाईया क्योंकि आप ने ऐसा पीडू इसको भगा दे रहे मेरा चोटू मुझे देने मिल ले पीडू इस मामू को यह कोटू अब इतनी जोर से चिला को रहा है और इसे चुपा देता हूं वरना भूर मारेगी है है हैलो मैडम जी कैसी है आप अरे कितना प्यारो है यह आगले लग जा अब यह केक मुझसे कोई नहीं चीन सक्था यह क्यों मुझे मेरी आखो पर विश्वास ही नहीं हो रहा है मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है चैनल करतेख और यह दूसरा भूलू कौन है ये देख तेरा भालू चुप रहना चुप चाप मेरे साथ चलो नकली भालू आया इधर और असली भालू जाएगा कुदा यूने चोटू को हाथ लगाया पिल्ले ने हाथ नहीं लगाया नेकिन पपी भालू तार उसा सब लगाएगी अच्छा मैं ननासा फ्यारा सब चाऊ शरारत करने पर मार कहता हो ऐसी गलती फिर मत करना लब यूचू बेचा इस मा बेटे के प्यार में मेरा क्या होगा चलो और फ़ड शले भाई भाई मोगे मुझे भाई मत बोल उस बचा ले इस ममी भालू से बचा ले बाए बापु यह रुप्रिकेट नहीं छोड़ूंगा बाहर इतने ठंड है और अंदर बिल्ला टांग उपर करके सो रहा है लगता है सुबह हो गई गट मॉर्निंग हो गई कल का दीन तो ठीक ही था देखते हैं आज क्या है आज चौबीस तारीख है चौबीस दिसम्बर याने क्रिस्मस आज क्रिस्मस है चलोगी तैयार हो जा आजा तू भी बाहर आजा आज तुझे भी तैयार होना है अब सबसे पहले क्रिस्मस ट्री लगाओंगा पेड तो हो गया, यह क्या, मेरा पेड तो उगते ही जड़ गया, मेरा पेड तो जड़ गया, अब मैं क्या करूँ, कहां से लाओ क्रिस्मस ट्री, इतने सारे पेड, यह हो सकते हैं मेरे क्रिस्मस ट्री, यही होंगे मेरे क्रिस्मस ट्री, एक मिनिट ये तुम बहुत गलत करने जा रहे होगी तुम पेड़ काट रहे हो ऐसा मत करना पेड़ों से प्यार करो ओके सबसे प्यार है क्या बोला प्यार करेगा चल निकल यहां से ओकी उसने तेरों को क्या बोला पेड नहीं काटने का लेकिन तो उसका बात नहीं सुनने का पेड काटने का समझा क्रिस्मस ट्री मैं आ रहा हूँ क्रिस्मस ट्री आज तुझे काट के ही रहूँगा जोर लगा के आ गया क्रिस्मस ट्री अब मैं इसे सजाओंगा प्यारे अगली लगता है तुम पागल हो गए हो चपकर पागल होगा तू मसा आ गया अपने को भी मसा आ गया भीडू सच तो हाथ मिला ना ओके इतनी जल्दी नहीं ये तो बहुत शाना है मामू किदर जा रहे लाए तो इधरा अपने लोग मिलके इस आउगी की फैंट बजा देंगे अपने लोग को भी मजा आ गया रहे ये आस पास कोईनी इसको उठा लेरा बाबा अभी बिल्ले को मजा चाखाएंग इसके बाद जाके खाना भी खाएंग भाया गयरा पबलू वाया री धर दे पबलू पकर लेरा बाबा पके लिया अरे शौक लगा शौक लगा शौक लगा पाइफी चल गया रहा बाद सिर्फ कोट्रोची नहीं बिल्ले का पेड़ भी जल गया और में लाब है मेरा क्रिस्मस ट्री जल गया प्यारे होगी मैंने तुमसे का था ना बुरा मत करना मुझे पता है हे तुम्हारा सुन्हे होगी जा जा के पेल कार्ट क्रिस्मस ट्री मैं आरा हूँ मुझे चार दो प्लीज क्रिस्मस ट्री लगाउंगा उसे सजाउंगा और पैउस को पांदूंगा और नीच ले जाउंगा या प्लीज आगे आरा तुफ्लू और तुफ्लू के सथ मिलकर उस पैड के प्यांड बजा दोगा जैसे फिर से मेरा क्रिस्मस ट्री गया एक और क्रिस्मस ट्री पिल्ला है कब तक तू जाड काटेगा और उसको सजाएगा हर बार कॉक्रोज गैंग उसके वाज लगाएगा दो चाड लगाएगा तुफ्लू बजाएगा नहीं छोड़ूगा या यस पार तो ये पूरा चाड लेके अपने पिच्छा पड़ा रह बाबा या या बच गया मैं भी बच गया नहीं छोड़ूगा अब कहो, क्या कहते हो अर बोलने का क्या पिच्छ देख रह बाबा अब एक और जाड़ काटना पड़ेगा अब इसे काड़ूँगा मैं पिच्छ को फोड़ूँगा रह बाबा फिर से काटूँगा ले जाओंगा फिर से काटूँगा पिर से काटोंगा? हाँगी तुषे एक और पेड़ काटना है अरे एक और क्या? एक ही बेड बचा है क्या उसको भी काट देगा? इसको भी काट दूंगा? तुक जाओगी प्यारे इसा नहीं करते, ये गलत बात है तुम क्यो बेड बेड काट रहे हैं, मत करो ऐसा मत करो, प्लीज मत करो, अब बहुत हो गया और मुझे अपना काम करने दे, ये क्या, रात में दिन कैसे हो गया, ये क्या, इतना बड़ा क्या आ रहा है, क्या नहीं, मैं सेंटा हूँ, सेंटा क्या हूँ, और ये क्या है तुम्हारे हाथ में, यहां दो, ये तो बहुत ताकतवर है, क्या हुआ, तुमने कुछ कहा, मुझ पुछ नहीं नहीं दे रहा है फिर से को नहीं बहुत कुछ है मैं आपको बताता हूं सेंटा जी इसने बहुत गलत क्राम कियी उस बुरे आउगी की बाते सुनके पेड काटे और मुझे बान के रख दिया और मुझे पर ताकत आजमाई एसा नहीं करते बच्चा अगली हार से हैसा मत करना समझे ठैंक यू चलो अब तुम अच्छे बढ़े हो तो यह तुम्हारे लिए गिप्स गिप्स मेरे लिए ठैंक यू मेरे क्रिस्मस बाइबार वा क्या बात है आखरी पेड तो खुच सेंटा बाबा नहीं तोड़ दिया पेड बचा ना सजाने के लिए एक पेड़ चोड़ दो पड़ों के साथे सावी करते हैं पेड तो छोड़ दोंगा तकि तुछे नहीं छोड़ोंगा चल बीडू यह वाजी दो अपनी जीतेगा सुनो प्यारों अच्छा बन कर कोई फाइदा नहीं रुक जाओ इस बार पत्ते मैं पीसूंगा बहुत बन लिया अच्छा अब थोड़ा पुरा बन के देखता हूं कि ओकी तु देखना आज मैं कितने गोल मारता हूं गोल्फ में गोल नहीं होते भाईया हां यार गोल तो क्रिकेट में होते हैं चल अब टाइम पास बन कर और खेलने की तैयारी कर कहा गया जंडा कहा गया मिल गया चलाओगी ला मेरा डंडा डंडा नहीं भाईया डंडे कहो कितने सारे हैं यहां थैंक यू पॉर दू डंडा अब तू देखते जा मेरा कमाल यूही घुमाऊंगा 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 और बॉल को भी उठा के फेंग दोंगा समझा मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा वह सब छोड़ो खेल कब शुरू होगा जब बॉल होगी वो अब मेरे मूँ में है सबसे पहले बॉल को सही जगह पर रखो फिर बॉल हिले ना हिले कमर को ज़रूर हिलाओ और फिर चड़ी घुमाँके दे मारो और वो चली बॉल शायद बॉल यहीं पर है कभी-कभी इंसानों से गलतिया हो जाती है हम तो फिर भी बिल्ले है इस बार गलती नहीं होगी यह लगा शिक्सर देख कितना लंबा शिक्स मारा मैंने शिक्सर नहीं आपने मेरे नाक की विकेट ले ली आ हम सॉरी बॉल के बदले नाक चली गई तो नाक के बदले बॉल लगा ले चड़ी यहां दीजिए भाईया अब आप मेरा निशाना देखिए ओ सॉरी नाक उड़ गई तो आप चड़ी लगा लीजे हम देखना इस बार कोई गलती नहीं होगी वह क्या बात है यह लगा सेक्सर और यह गिरा पंच्छी का विकेट गलती से मिस्टेक हो गई वह इसी तरफ आ रहा है कौन हो भाई जिसने इस नाचीज मुर्गे की विकेट ली मैं नहीं वो तो यह था यह तो बिल्ले जैसा दिखने वाला मुर्गा है उड़ा दूंगा शिकारी अंकल ने तो चड़ी से मेरे सर पे बॉल बना दी चलो अब मेरी भारी अब मैं लूँगा आपसे बदला देखिये मेरा निशाना ओए कहा मार दी बॉल कहा गई बॉल वहां देखिये भाईया ओए इसका निशाना तो ला जवाब है इस बार तो इस डड़े का कमाल दिखा के रहोगा अरे बॉल तो पानी में चली गई जल्दी चल हम भी पानी में चलते हैं जैसा आप कहें भाईया चलक पानी के नीचे वह यहां की मचलिया तो बड़ी टैलेंटर है लगता है इस बार उलिम्पिक में स्विमिंग कॉंपिडिशन यहीं जीताएंगे अब देख मेरा सिकसर कौन मारा रे ओई तु ये पकड में अभी आया अब जैसा कहें भाईया तूने बॉल मारी दिखता नहीं ये ले ठैंक यू चल अब तेरी बारी अब मेरा कमाल देखिए कौन है यार वो किसने मारा बॉल अभी देखता हूँ ओई तूने मारा बॉल अभी तेरा मू नीला करता हूँ चल नीले मू माला भाईया मिट्टी के मैडान में तो मेरा हाथ कोई नहीं पगड सकता ये देख निशाना चूक गया ये देख ये देख और कितने निशाने चूकेंगे भाईया अगली बार लग जाएगा पता नहीं आपका अगली बार कब आएगा आ जाएगा तूप फिकर मत कर मैं क्यों फिकर करो मुझे तो कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा ओई मिल गई बॉल अब इस बॉल की खैर नहीं अब ये सीधे जाएगी बाउंडरी लाइन के बाहर और हो जाएगा गोल इसे कहते हैं निशाना चल अब आगे बढ़ते हैं आप आगे बढ़िये मैं उपर से बढ़ता हूँ ओकी आज तो इस दुनिया के सबसे महान खिलाडी की जीत देखने वाला है किसकी भाईया मेरी मेरी ओए अब तु बस देखता जा ये अंदाजा लगाया ये गई बॉल हो गया मेरा गॉल ये ले तेरी बॉल वापस क्यों तुछे दिखता नहीं क्या मेरे सर पे तेरे इसी बॉल ने दूसरी बॉल बना दी अब चला जाए यहां से बना बहुत महलूंगा मुझे सुना कर चला गया बाहर निकाल तुने मेरी बॉल फेकी न अब मैं तुझे तोड़ दूँगा फोड़ दूँगा निकल ले तोंट अंगरी में चला जाता हूँ लेकिन वापस आऊंगा अब बॉल जाएगी होल में इतनी आसानी से नहीं मॉमू हमारे रहते वे तो कभी नहीं वा क्या बात है कोक्रोच गैंग को होल लेके ही गोल हो गए और चल उनका पीछा करते हैं ओके भाईया इन कोक्रोचो को तो मैं दो मिनट में ठीक कर दूँगा निकल ले बाहर निकलो है अच्छे अंकल इसे तो मैं हटाता हूँ पीरू अभी अपन हवा में को कितना भी उड़ ले मैं तुझे नहीं छोड़ूगा सॉली तुसे अपन कोल नहीं छोड़ूगा कोल तो मैं करके ही रहूँगा आहो मैं एक छोटा सा नन्ना सा प्यारा सा माले हो जो कभी-कभी घास भी काटता हूँ अब उन तो अपने छर के इदर जा रहे ला है आहो इस डोपी के घानन की तो आओ हो जाएगी मतलब बैंड बन जाएगी माओ अब यह बर्दास के बाहर है देखो एक और आ गया क्या बात है आओ के घर के बाहर रेश शुरू हो गई है गार्डन तो उजाड़ा ही था अब लगता है बचा-खुचा घर भी उजार देंगे अच्छा है अब मुझे यह सब रोकना पड़ेगा इस टॉप उसकी बैंड बजा दे भीडू अहो समझके वो देख सामने बॉब है ब्रेक लगाता हूं लग गई ब्रेक मेरा सर तो गार्डन गार्डन हो गया मिल गया डंडा ओए मार दूंगा डंडा अब कहा गया सब तोड़ दूग नहीं चोड़ूंगा कहा गया जंडा जंडा तो ठीक है अब यह जोल देख पता नहीं बॉब का क्या इरादा है अहों क्या बात मुझे इस बॉल को बड़ा लंबा मारना है तो बिल्ले तुझे भी थोड़ा लंबा करना पड़ेगा अब इससे मैं सिक्सर मारूंगा मुझ चोड़ दो जाने दो पिल्ला इंसाइड दे लैंड पिल्ले की बढ़ गई पैंड यह क्या शहर से इतने दूर इस बंजर रेगिस्तान में काउन आया है ओ तो ये बात है वैं पहुँच गया इस जगह की फोटो लेना बहुत ज़रूरी है लगता है दूसरी लेंज लगेगी लेंज ला जल्दी आ रहा हूं आ रहा हूं भैया क्या हुआ कुछ नहीं लेंज दे दे जल्दी हा लिजे भैया हा ये ठीक है मेरे तो पसीने निकल ग चलो बीडू अपन भी घूमते हैं यह देख मामू चल मैं इसकी फोटो निकालता हूं तुम लोग क्या कर रहे लो अला बोल बोल रहे रहे बाबा वाह क्या फोटो है वा मामू, क्या फोटो है मैं तुम लोगों को तोड़ दूँगा फोड़ दूँगा ये क्या हो रहा है मेरे पैरों के रीचे की सबीर कैसे फिसल रही है मुझे बचाओ बचाओ वरना पता नहीं मैं कहाँ चला जाओंगा लोगों के धर उजड़ जाएंगे मामू, क्या फोटो है लाए विलने का तो यहाँ भी नहीं छोड़ूंगा कैसे छोड़ेगा, पहले पकड़ दो ले इसे पकड़ने के चक्कर में मैं ही छूट गया पीडू ये तू नीचे गया लेकिन इतना नीचे होगा क्या नीचे मम्मी रहेगी अपुन उसको बेज के पैसा कवाएंगा और पैसों का बापा बन जाएंगा लेकिन आपुन अकेला नहीं करेंगा वाखला गया बापा लेकिन ये छपलू किदर गया रहा है जपलू का छोड़ भीडू तू किदर जा रहे ला वो देख अब उन भी आ रहे ला एक बाद समझ में नहीं आई मैं गिर के जाओंगा कहा ये मैं कहा जा रहा हूँ ये मैं कहा आ गया मुझे तो मेरी आखों पर विश्वास ही नहीं होता लगता है मैं बिल्ला आ गया है उजार देगा मुझे तो सब देख के चक्कर आ रहे है मुझे बहुत डर लग रहा है राजा बाबू के राज में बिना काम किया रुखनान है ठाकिटक ठाकिटक मुझसे नहीं होगा नहीं होगा ये काम इसका तो आमलेट बन गया रहा है वहाँ क्या पोज है आओ काम चौर येतने चोटा से ननन से बच्चे कौन है आओ ये तो राजा बाबू है मैं नंदो आपका बंदो वाम व राजा बाबू जैसे डायलोग बढ़ेंगे सुन मामू इंटुक ले पििंटुक ले यहां से सटक ले बाजू के आंटी बजा रहे ले बार-बार घंती समझे के नहीं समझे क्या समझे चल्ब खा खुजा बत्ति-बुजा और सोजा राजा बाबू मैं तो सोया इए हो मामू ये तो सज में माझ गया आओ, मेरे राजा बाबू का बाल भी बांका नहीं होना दूंगा राजा बाबू कहा है गए? लगता है वो खो गए किस ने उठा लिया रबाबा? चुपकर, वो काम पे गया है विडू चल्दी से ममी को दूनके पैसे का पापा होने का है रास्ता तो बराबर है, लगता है आपको ये नक्सा जूल्टा पकड़ेला है विडू समझ गया, इधर इस जाने का है ये क्या? देखते है इधर क्या है अले, इधर तो नंदू और बिल्ले राक्षस के फोटो है मतलब वो जमाने में भी बिल्ले के फास कैमेरा होईगा धर इस फोटो के पीछे जाता हूँ, ममी मिल जाएगी अपकी तो गायन बजगई ये क्या? ये तो ममी है ममी पैसे का पापा आगे रहे ममी ये धीली भुच्टिक है को है हट जाओ ममउ लोग बाचु में ममी और पैसे के पापा को जाने के लिए रास्ताँ दो ठक गया भीडू थोड़ी धेर बैठता हूँ तू किदर जारे लिए? रुप जाँ ममी किदर जारे लिए? रुक तू, रुक ममी ने तू ममी एक हिर ममू है तो किदर भी जा मामी, आपको नहीं छोड़ेंगा, सब लोग अट जा मामू, तरही तो बैंड बज जाएगी, मामू, ये गाड़ी में ब्रेक है ही नहीं, मुझसे ये और आगे ठकेला नहीं जाता, रुक जा मामू, मैं तेरे को आगे ठकेलता है, क्या चांस मिलाए भीडू तो रुक जा, तरही बैंड बज जाता हूँ, ये आगे तो डेरे ले, अपकोन की तो बैंड बज गई काम चौर कई का, अब चुब भी खरो बीडू, मामी खुल गई, लेकिन मामी निकलने के जगा, लाइट कई को निकल रहे लिए अटा पोस्टर, निकला हीरो, किसने मेरी नीन तोड़ी, किसने मुझे बाहर निकाला मामी, ये तो बढ़क क्या, अपकोन केज पास आरे ले, नहीं चोड़ूँगा निकल ले मामी, अब निकल ले फिडू, तुझे भी नहीं चोड़ूँगा मत चोड़ना, लेकिन मैं भी भागता हूँ, सब लोग कहा भाग रहे हैं, चलाओगी, निकल ले, अब तुझे जल्द से जल्द घर पहुंचना है, अपकोन को भी, जाना रही, आ रहा हूँ मैं, मैं तो जा रहा हूँ, अपकोन भी आ रहे ले मामी, कहा गया था इतने टाइम से, कौन है, मैं कहा हूँ, मैं तो वापस आ गया, मैं भूत काल से, मरतमान में वापस आ गया, भाईया, मैं वापस आ गया, अपन भी वापस आ गया, ये भी, तोड़ दूगा, तोड़ दूगा, और फिर हम लोग भूत काल में गए, जहां हमें ए गौब की तरह दिखता था पर उसने सर पर रुमालबान रखा था फिर वहां एक ममी आई बहुत मना आया भाईया अजा तो तब आएगा जब मैं तुछे सजा दोंगा आज कितना ठक गया हूँ मैं कुछ काम न करके भी ठकना कोई खाने का गाम नहीं है अब तो ऐसा लगता है जिससे सीधे जाकर बेट पर बेटते सूझाओं आज तो गुड़ नाइट बोलने का भी मन नहीं कर रहा है सर दात निकालो पानी में डाल तकि सुबह साफ न करने पड़े नाख निकालो पानी में डाल तकि सर दीना और बिना सोचे समझे आखे मोन के सोचा मामू अदला बदली मामू ये ले काता बैंड बजा दी बीडू इतनी रात गए मेरी प्यारी नींद खराब कर दी तुम्हें अभी ठीक करता हूं मेरे दान्त नरम कैसे हो गए दान्त नहीं नाख है मामू मजा अगया मजा नहीं तुम लोग तो सर्फ सजा के लाएक हो यो चिरकुड कोक्रोच पीडू इसकी तो बैंड बजा नीच पड़ेगी पहले अंदर चल नहीं तो वह फिर सब बैंड बजा देगा शहीं बोला मामू इस बिल्ले की तो बैंड बजा नीच पड़ेगी लेकिन कैसे इसकी बात में भी दम है वो ताकत वर है और अपने चिरकुट मामू यह आवास कैसी आवास तो होगी जब आएगा शक्ति शाली खर खराब है कहां जो अपने आपको जिरकुट करता है शाहिद इसी घर में देखते हैं यह खाल है यह क्या है रगता है यह खाने से उनका साइज बड़ा हो सकता है तो खाता हूँ अपने पेट में गड़बल हो देलिए अपन साइज में बड़ा हो रहा है जम्बो जबलू चल समकी बैंड बजा दे अहो यह जोटा सा नन्ना सा फूल है अहो यह बोचाल कैसा जम्बो जबलू आगे लाए मामू अभी तरी बैंड बजाओंगा यह तो गया मामू काउन है इतनी दोर से हस रहा है यह मुझे बचाओ कोई तो बचाओ नहीं यह मेरी बैंड बजा देगा अब आ गया बिल्ला कोकुरूच के पैर के नीचे मुझे छोड़ दो छोड़ दो प्लीज यह कोड़ बिल्ला शाबाज चापलू हर हरा बैस्ट है आपकी सब वैस्ट है आप मैं जाता हूं आप मामू अभी तो अपन भी ताकत वर हो गएले ह। वा बेडू बीडू क्या सपना है यह सपना भी कभी सच हो सकता है क्या I don't know ये क्या ये तो ही हर हरा मैन वाला डिपा है पर हर हरा मैन किदर है मामू, वो नहीं तो क्या हुआ, अपुन तो ये खाते हैं नौ, अपुन अकेले ही बनते हैं, जम्बो जपलू, चल भीडू, हल्ला बोल, बोर टेस्टी है, मामू, फेट में घडबन, ले मामू, आपुन बन गेला है, जम्बो जपलू, अब ये क्या करगा रबाब, अभी ज कुछ भी करेगा, ये जम्बो जपलू करेगा, मामू, बिल्ले के सामने तो अपुन मीनी जपलू हो गया, कोक्रोच चाय कितना भी बड़ा हो जाए, चिर कोठी रहेगा, चोड़ूंगा नहीं, मामू, अभी क्या रबाब, सोचने दे भीडू, अपुनको और जम्बो होना पड़ेंगा, लेकिन कैसे, हेना, हर हरा का हरा भरा डिप्बा, मामू, पिछली बार आधा खाया था, इस बार पूरा खाता हूँ, तेस्टी है, मामू, पेट में घणबार, बन गया अपुन फेल से, चम्बो जपलू, पिले मामू, तो फेर आ गया, मामू, इस बार तेरी बैंड बजा के ही रहूँगा, अपुन डबल जंगो हो गये ले, अपुन तो फिर भी, मिनी है मामू, ये बड़ा अपुन चिर्कुट, अब क्या होईगा मामू, मैंने कहा था ना, कौकरोच चिर्कुट ही रहेगा, बैंड बजाओंगा, पिडू समाझ में नहीं आरे ला क्या करूँ, हम लोग को अभी रहा, पीडू एकाद से कुछ नहीं होने वाला, दस बारा एक साथ भुसेड लेता हूँ पेट में, टेस्टी है, पेट में गड़वर, अभी अपुन परिपल, जंगो, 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 मामू, अभी आवा मनसे बचके किदर जाएंगा, इस लगता है, मामू अभी थोड़े बहुत से काम नहीं होने वाला, तूरा कपूरा खा लेता हूँ, उस से क्या होगार बाबा, टेस्टी है, और अभी अपन बन रहे ला है, महा जंगो, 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 ये क्या, ये तो और बढ़ता ही जा रहा है, रुखने का नाम ही नहीं खोशे जा रहा है, अछ्छा है, जंगो, महा जंगो जंगो करें लाए भेग ते? को लोसी को से ही क्या ले रहे ला है, अब उस थो जंगो हहेंगा, और जंगो हहेंगा, अरे हरः मैं? हाई महाजम्बो जपलू ये लो ठेके ठेके क्या इसमें खा लो ओके मामू एजू से बाइ इस बाइख भी पूरे बॉड़ी में घडबर मामू अब उन तो मीनी हो रहे ला है तो फिर आ गया चेरकुट कोक्रोच अब हम क्या करेंगे हमारी नाओ तो डूप गई मुझे डर लग रहा है भईया डरना बिलकुल नहीं कोई नो कोई रास्ता जरूर निकलाएगा मैं नहीं डर रहा भईया लेकिन फिलाल यहां दूर दूर तक कोई नजर भी नहीं आ रहा है चारो तरफ बस पानी ही पानी यह क्या इमर्जेंसी बैग इसमें जरूर कोई न कोई काम की चीज होगी यह किसी काम की नहीं यह भी नहीं है यह तो बिलकुल भी नहीं है यह कुछ काम का है पर यह काम कैसे करता है यहीं पता नहीं चल रहा एह मुझे बहुत जोरों की भूक लगी है पर यहां खाने को क्या है बिस्किट जरा देखो तो इसमें कितने हैं इसमें तो डिबा भरके हैं लेकिन इने भाईया के सामने नहीं चुक जब खाना होगा ओए कौन खा रहा है होगी यह डिबा इदर ला खबरदार जो एक भी बिस्किट खाया तो अरे इसमें तो सिर्फ एक ही बिस्किट बचा है सौरी भाईया सौरी के बच्चे नहीं गलती तो मेरी ही है यह ले बिस् अब इसमेरा और बाकी दो गए इससे मेरा क्या होगा अभी तक कोई दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा है आपको गुद्गुदी होती है न कोई क्या कर आए तुए तो कुछ नहीं होता निकल जाओ यहां से अब यह बिस्किट सर्फ मेरा है अरे पूरा डिंबा साप कर द मचलिया पकड़नी है तो इस काटे में चाहिए एक कीड़ा मिलेगा कर मुझे पता है कहां ओगी टाइम पास क्यूं कर रहा है काम कर यहां एक नहीं तो मिल ही जाएगा मिल गया लगता है समंदर की सारी मचलिया खतम हो गई कर नाक के अंदर के कीड़े से बईा है एक कड़े से इतनी मचलिया ला तेरी नाक दे यहां अब भसेंगी ढाई-ढाई-धाय की बहुत सारी मचलिया मेरी नाक मुझे वापस दे दो चुपकर वर्ना मचलिया भाग जाएगी अभी खाना खाना का यह इतनी सारी मचलिया अरे इतना मचलिया से खुला किसने चोड़ा रवाबा आइसा नहीं चोड़ना का आजा तुम लोग को अज भी ना फ्राइक खाता हो लगता है कोई कुछ खा रहा है मचलिया गायब है बहिया यहां रखिवी सारी मचलिया खा गई मुझे नहीं पता जोट मत बोलिये मुझे पता है आप हिने खाई है मुझे कैसे पता मैंने खाई है तुन्हें अपने आखों से देखा क्या बैया मुझे मेरी नाक वापस दीचे अगर मेरी उंगलिया जादा निकली तो दूँगा जिरो दो पाँच चुटकी पाँच जीरो पाँच दो मेरी नाक वापस दो ठैंक्यू बैया नाक तो गई अब कहा से बकडू मचलिया ओए मुझे ये ओगी कीले जैसा क्यों लग रहा है अगर इस कीले को काटे में फसाया तो धाई सो किलो की मचली हाथ लग सकती है जाओगी अब तू है मेरा कीड़ा ये क्या कर रहा हो भईया क्या मस्त मचली था रहा बाबा असली कीड़ा तो यहा है भईया सही कहाओगी या मेरे को पानी में के रहा काई को चड़ा रहा मैं रहको उठाले रहा, बाबा मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बैया मैं क्या करूँ इसके अंदर क्या है इससे कुछ करता हूँ ऑगी, बंदू खेलने की चीज नहीं इससे तुम घायल हो सकते हो तो क्या करूँ कुछ और नजर भी तो नहीं हा रहा है एक नाव आ रही है भी या वहाँ देखिए नाव आ रही है खाऊगी सच मुझ नाव आ रही है यह देखिए बिल्लों का फोग डॉप बेरी रह यह तो सच मुझ धाइस सो किलो किया रह यह लोग क्या कर रहा रहा बाबा यह फिल्लों का क्या चलुए यह लोग पोख्ला तो नहींगे आजाओ आजाओ बोट लेके नहीं यह तो चले गए मैरे पास आइडिया है भाईया यह बंदू कब काम आएगी यह क्या अपने यान में यह कैसी हल चल यह किसकी वज़र से हुआ उसको छोड़ना नहीं पायर मुझ पर हमला किया मैं भी करूँगा अरे यह तो बैक पायर हो गया इस गोली ने तो हमें ही उडा दिया भाईया मुझे बड़ा दर लग रहा है सामने लेक यह क्या गया तैल पाने में अंची बिलों की सवारी शहर में वो भी राद नहीं दो पहर में खुद बच रहे हैं लेकिन बाकी सारों की बैंड बजा रहे हैं बजा अलता ले क्या गलती हमारी नहीं इसट्यूब की है आप क्या करें चलिए मार कहने से पहले बिस्कीट खा लएगा तुम लोग खाना बिस्किट तुम मही खाएगा रहा क्या होगा भाया ठाकड़क आने दे बिडू सामान नीचे आने दे अला बोल लेकिन धीरे से फॉल रहा है रहे बाबा यला छोड़ दिया हत्यार आने दे बीडू आमने थोड़ा और नीचे आने दे शापाज बीडू अबी खाली फिटिंग वाक्ये हो गया बिट्टे भास चलोगी सुबह हो गए उड़्जा बता नहीं आज अचनक मुझे मेरा मूँ इतना भारी क्यों लग रहा है शायद टॉइलेट जाने के बाद पेट के साथ साथ मूँ भी हलका हो जाए रोज सुबह ब्रश करना जरूरी ही नहीं बहुत जरूरी है ये क्या ये ये निकल क्यों नहीं रहे है निकल जा निकल जा प्लीज निकल जा जोर लगा के मैं तो ठक गया चलो नाश्ता तो कर लूँ प्रेट तो गया साथ में हाथ भी कॉक्रोज गैंग अमर रहे है इन दातों का बजन मुझे सहा नहीं जा रहा लगता है दात मुझे चैन से बैठने भी नहीं देंगे पता नहीं इनसे कब चुटकारा मिलेगा बचाओ मुझे बचाओ चलोगी बांधले रस्ती दातों में अब यह रस्ती उठाएंगे तेरे दातों का भार तटे रहना होगी धल गया दिन हो गया शाम धल गया शाम हो गया दिन अच्छा है बिल्ला क्या कर रहा है रबाबा मामू यह रस्ती क्यों बांधल आए दरवाजे में दरवाजा खुल नहीं रहे क्या तम लोगों ने मुझे यह जो दात लगाए है ना उसके लिए ओके मामू तो अभी हम लोग की वज़े सही तेरी और बैंड वज़ने वाली है चला निकल ला एए नहीं छोड़ूगा आज यह ज़ाडू और स्केट बॉल्ड है इसलिए मेरा मुझे बचा हुआ है लेकिन यह कब तक चलता रहेगा आइडिया बॉब फिलहाल घर पे है या नहीं है तो सही ओगी हो गया काम बॉब मेरे दोस्त अब तुम ही मेरे दांत निकाल सकते हो मैं तुम्हारे घर में आ गया हूँ अग को इसके खुश्बू तो देखो मेरा मैंही खुश्ष ऑगया अब आएगा मजाइगा हाई भाब ठक टक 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 करोंगा करना मेरे दाथों पे ठक टक कि आओ तो चला जा मेरे प्यार-प्यार पूल एले इसका नहीं ठक टक, टक अब इस सिच्वेशन में सिर्फ भाइया ही मेरी मदद कर सकते हैं अब इसे क्या हो गया मेरे मुँ में दाथ फस गया है तेरे मुँ में दाथ अटक गया है यह सुनके मेरी सांस अटके अब भाइया फिकर मत करोगी आज मैं तेरे दाथ निकाल के ही रहूंगा अब भाइया लेकिन जल्दी करना ओए फिकर मत कर जल्द से जल्दी निकालूंगा ओए थक गया थोड़ा पानी पीलूं आप ठीक है तू पिएगा नहीं भाइया ओके तो चल फिर से शुरू करते हैं वाँ क्या बात है आज बिल्ले के दान तूटे ना तूटे लेकिन बिल्ला जरूर पूरा तूट जाएगा अच्छा मैं तो पूरा थक गया भाया दान कैसे निकालेंगे आइडिया ओगी तू तो तयार है ना भाया एकडम तयार तो चल मैं गाडी शुरू कर रहा हूं चल मैं निकल गया हूं गड़ी लेकर निकल गया दान तो नहीं निकले भाया लेकिन मैं घर से निकल गया रेडी भाया इस बार कोई गलती नहीं होगी मेरी तरफ से भी नहीं मैं फिर से निकल रहा हूं गड़ी लेकर सिर्फ गड़ी नहीं बिल्ले पूरा का पूरा घर लेकर निकल गय क्या दांथ तो नहीं निकले पर पूरा घर जगे से निकल गया इस पार पौझी निशाना नहीं चुकेगा और तेरे दांच जरूर निकलेंगे मेरा देखा मेरा निशाना चुक गया यह क्या हो गया misma यह क्या मेरे बड़े वजनदार दाउंच चले गए कितना अच्छा लग रहा है भाईया थैंक्यू भाईया आप मेरे लिए अपना फाल्तू टाइम निकाल के आए यह सम्मेरे धाई किलो के हाथ का कमाल है भाई भाई भाईया निकल ले भीडू तेरा दिमाग के बत्ति जला क्या जली ना भीडू आज मैं सीखूंगा पौधे कैसे उगाते हैं ओके अरे वाई यह कितना अच्छा प्रोग्राम है कितना मज़ेदार है यह तो कमाल है यह ले पबलू भर ले तेरा पेट पबलू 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 काम हो किया रबाबा बीडू पिछली बार दांत लगाए अभी तोड़ेंगे क्या बात है लगता है मेरे दांतों की बैंड बज गई तुम लोगों ने मेरे दांत थोड़े दांत के बदले दांत अब उनकी दो बैंडिज बज गई है वो अखला गया रबाब आज क्या पेकार दीन है ए मेरे नाकून कितने बढ़ गए है इन्हें काटना चाहिए साफ रहने का मज़ा ही कुछ और है यह डॉगीज की आवाज कहां से आ रही है बाहर में यह आना बच्चे वर्ला डॉग अंकल काट लेंगे रहा है वाव नहीं आओंगा दर गया भीडू फपा जाओ अंकल ने इने मारा वाव थैंक यू अंकल वाव आई लव यू वाव सो क्यूट कितना प्यारा है ये लो किट्टू तुम्हारा खाना चलो चल्दी शिरू हो जाओ इसका क्या करूँ हाँ वाव नहीं नहीं किट्टू ऐसे नहीं पीते दूज अब मैं तुम्हें सिखाता हूँ पहले दूद बाउल में डालो फिर जुको फिर कहो वाव और फिर चीप से पियो ओके मुझे दूद पीना है कहां है दूद ओय ये क्या हो रहा है तो ऐसे चाट चाट के पीना समझे किट्टू किट्टू क्या हुआ भाईया कुछ नहीं खड़े खड़े दूद पी रहा था समझे आओ किट्टी आज मैं तुम्हें खेलना सिखाता हूँ उनके गोले से खेलना हमारा नेश्नल गेम है य—गया गोला अब जाओ उसके साथ खेलना शुरू करो उससाथ मैं नहीं खेलूंगा मैं तुम्हें बताता हूँ कैसे खेलते हैं गोले के आगे कूदो, बीचे कूदो, ताहे कूदो, पाएं कूदो, कहीं भी कूदो, लेकिन गोले के उपर मत कूदना, चाहे तो उस पर रोल हो सकते हो, हाँ, वाँ, फिर गोले को पैर पर नचाओ, हाथ पर नचाओ, बहार उड़ाओ, ए, ये उड़के कहाँ चला गया, र वाव, हम कहां जा रहे हैं? अब इस बार मैं तुमें बॉल दूँगा और तुम खेलोगे यह देखो, पेपर, अब मैं करूँगा इसको रोल, तुम तयार हो ना? वाव, तयार हूँ, तो ये लो वाव, गोले के आगे कुदो, पीछे कुदो, ताएं कुदो, पाएं कुदो, कहीं भी कुदो लेकिन गोले के उपर मत कुदो, फिर गोले को पैर पर नचाओ, हाद पर नचाओ, बाहर उडाओ वाव यह उड़के कहाँ चला गया मैं बॉल सही सलमत ले आया अंकल क्या बात है किटो अब ये बॉल में खा जाओंगा ये बहुत गलत है किटो तो क्या करूँ तुम्हें भूक लगी तो बॉल नहीं खाना खाना है तो किसी चुहे को खाओ मैं तुम्हें सिखाओंगा चुहा पकड़ना चुपचाब दर्वाजे के पास जाओ और एकदम शान्ती से खाथ लगाओ हम लोग भी विनम्र से तेरी बैंड बजाते है ये लेमा आप कितने बहदुर चला आजा किटो आज तुझे एक और लेसन्स सिखाओंगा चुपचाब से घुटनों के बला वाओ एकदम चुपचाब एसे नहीं घुटनों के बला ना घुटनों के ऐसे ऐसे था हम चलो ये खंबा नहीं तो कोई और सही बच गया ए मैं कहा गया ये किसका अंडा था हाँ समझ गया तो चलो मिट्टी में चिडिया बनना है ये क्या कर रहा है बन गया में चिडिया नहीं ऐसी चिडिया नहीं मैं बताता हूं चिडिया मतलब शांत इसे बैठना एकदम शांत बहुत ठक गया हूं दूद पीना जरूरी है कहां है दूद ओए ये क्या चल रहा है कुछ नहीं भईया टाइम पास छोड़ मुझे क्या लेना देना है मैंने दूद पी लिया है मैं जाता हूं ओके भईया चल भई जैक निकल चल पर ये बहुत गलत कर रहा है शरम कर सोरी आप शानती ये डॉगी है डॉगी से कभी नहीं डरना जब भी सामने आए उस पर जोर से गुर आना और नाखोन से उसे नोच लेना समझे वाव कहां है डॉगी मुझे डॉगी को नोचना है वाव डॉगी अहो मैरा प्यारा प्यारा भूल आहो वाव ये क्या हो डॉगी पर गुर रहा हो और अपने नाखोन से उसे नोच दो आहो ये क्या किसना मुझे तकलिफ दे ये तकलिफ तो कुछ भी नहीं अब तू देखता जा आहो अब मुझ पर हमला वह पाने से ये नुय तो मेरी तरफ आ रहा है हाई ऊके ठा क्डेक ठा क्डेक हाइज चलो मैं तुम्हें कुछ और सिकहना है क्या कुछ न Kerry ससकता नो生 veel क्या बोला यह क्या हो रहा है मुझे तो भिश्वासी नहीं हो रह मेरी 좋아하ंखों ऑर मेर वाव, मेरा तु लंच हो गया वाव, साबाज किट्टू हेलो, तुम पास हो गये वाव, और ये है तुम्हारा टीना वाव, चल दी दो बहुती बहुतुर हो चलो वाव, निकल लो बाई बाई अंकल, बाई किट्टू तुम्हारी याद आएगी बाई, चलो वाव, अब नवाबपूर चलते हैं हे, ये क्या नेरे वाव ने अपनकी बैंड बजा लड़ी माम ये क्या, आइफल टावर ये तो फ्रांस में है, यहाँ कौन आगा मिस्टर बिल्डिंग है ये, इतना उच्वा टावर बनाया, पर यहाँ कोई नहीं रहता, बिल्डर का कितना नुक्सान हुआ होगा सरी भाई, फ्रांस जिन्दाबाद, ये क्या, क्यूट सी डॉली, मैं जाओंगा, सरूर देखूंगा स्क्यूज मी भाई साब, सबसे आग्ये वाली सीट देना, क्या बात है मज़ा आएगा टॉली का डांस परफॉर्मेंस करीब से देखूंगा, चलो, अब इतनी दूर आ ही गया हूँ, तो तावर के उपर भी जाता हूँ, और ये सुन्दर शहर देखता हूँ मैडम जी मुझे टावर के उपर जाना है, उसके टिकिट डिजे, ये क्या? सीड्हिओं से जाने के 3 यूरोज, और लिफ्ट से 3 हजार, कोई बात नहीं, मेरे पास 3 यूरोज है, मुझे सीड्हियोगे टिकिट डिजे, ठैंक यू, हाँ, मैं सीड्हिओं से जा ओंगा, ये क इतनी लंबी सीड़ी इस सीड़ी पर चड़ते चड़ते मेरे पेरों की तो बैंट बच जाएगी लिफ्ट की क्या हालत है कितना आसान है लिफ्ट से ऊपर का सफर मुझे भी करना है लेकिन चौरी चुपके कोई देख तो नहीं रहा होगी चुप जाब लाइन में खड़ा हो पता नहीं है लिफ्ट कब आएगे लेकिन मैं आगे है विदाउट टिकेट आप कितने सुद्वर दिखते हैं जी करता है आपका फोटो खीच लूँ अइसा फोटो भीटो खीचने से मुझे कोई फरक नहीं पड़ता लॉइज लो अब येलो लिफ्ट के 3,000 अब तो ठीक ह अब क्यों रुका है जल वो तो जाओंगा ही वापस आने का बड़ा या पुलीस वाला मुझसे पैसे ले रहा था मैं तुझ से नहीं डरता बिल्कुर नहीं डरता पुलीस होगा तू अपने घर पर होगा इम्मत है तो आप आप हां क्या बोला है तुर से बोल मैं कहां से बोलूंगा तो खाब वोकल बामू के पढ़ते हैं मुझे चक्कर क्यों आ रहे हैं मुझे कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा है अब दिख रहा है लेकिन ये क्या दि वाला टिकेट मुझे लाटा दो मालू मैं नहीं देंगा फिर भी मांग रहा है ये मैं कहां आ गया हूं सामने का दिखना बंद क्यों हो गया शायद रीचार्ज करना हो अब देखता हूं मामु सामने छोड़ नीचे देख क्या है नीचे यह इतनी ऊचाई पर हूँ मैं अभी उतनी ऊचाई से नीचे गिरनी वला है मामु मुझे ने गिरना गिरना था पढ़ेंगा एक मस्त जोन आइस-क्रिम देना आप अब मैं कहां जा रहा हूं है तो मैं कहा गया हूं, लगता है ये तो ट्रेन है, वह बिल्ण ट्रेन है लेकिन लोकल ट्रेन नहीं है, ये हवाई जाज के स्पीड से चलती है, अच्छा है, अब मैं कहा रहा है, हम लोग थे करक्चूर्ट डॉली काथांज, और तुदर काख्रोग काथांज, जा रुच मुझे भी अंदर आने दो खोलो ये धटकन गाली रोको, गाली रोको प्लीज आरा, भी या का कर था आज का मात तकटा है का अरे पीछे देख अनना है समझा अपुछ समझाता है अर सामजगा अभी तेरी मैं बजेगी ये तो समपूर है अरे लगता है मुझे खुद कुछ करना पड़ेगा प्रेन के उपसर ना सही नीचे से तो मैं ट्रेन के अंदर जाई सकता हूँ बस अब ये दर्माजा खुलने के देरी है खुल जा, खुल जा सिमसिम खुल गया, मैं अंदर आगया अब्या मैं तो हाथ हाई अतरा के यह दर्वाजा खुल क्यों नहीं रहा है हाँ सर्थ ऐसा चल्दी ट्रेन में आथा बोड़ी लेके चलना गलत है अगर ऐसी बात है तो मैं अभी यह बें दोग देता हूँ यह क्या यह तो शॉपिंग सेंटर है मुझे शॉपिंग करनी है मेरे पास पैसे नहीं लेकिन खाड है नो हवाई जहाज बनी ट्रेन अब मोटर कार बन गई और दोगों को पुचलना शूर्ट यह क्या यह मुट की सवारी है अरा दे ही उतर जाओ यह क्या इसने तो गाडियों को भी पुचल जाना अब यह पानी में भी चली गई अच्छा यह यह ट्रेन तो वाटर प्रूफ लगती है पानी में भी कुछ नहीं होता इस प्रेल ने कोई शेहर के लोगों का रास्ते पर चलना ही मुश्किल कर दिया था अच्छा था रहल काड़ी रहल काड़ी यह क्या यह यह कैसे आगे अब तो दर्वाजा खोलो खोल गया इस प्रेल प्रेल निकल ले रुग जाओ चल चल जा विल्ला अपने को कभी पिना पकड़ नहीं पाएगा आज तो मैं इने पकड़ के ही छोड़ूँगा विल्व सामने बाहर का रास्ता निकल ले रुग जाओ मैं भी निकलूंगा निकल गया मामूद तीचे देख अब तो पूरा गया पैंदर खड़ा होके रेल गाड़ी वाला गाना गारा ताब तब ये गिल्ला सच मुझ की रेल गाड़ी लेके हैं एक मिनट साब आप इदर आप ये वापस आया वाग क्या बात है क्या डांस है जी करता है फोटो निकाल लूँ ये डांस यहां से इतना सुन्दर लग रहा है तो सामने से कितना सुन्दर लगता हो पर कितना प्यारा है ना ये प्रोग्राम आज बहुत कुश है लोक अच्छा है अंगूठी देकर चौका मार देता हूं स्वीटी जैकी ये देखो मुझे ये करना है तुम्होर में दौड़ों मिलके करेंगे मैं तैयार होती हूं वो सब तो ठीक है पर ये करना क्या चाहती है स्काइडाइविंग चलो जैकी मैं तुम्हारा इंतजार करें हूं मैं भी आया स्वीटी इस टीवी की वज़े से आज मुझे सब करना पड़ रहा है फोड़ दूगा फोड़ दूगा लगता है किसी की बैंड बजने वाली है क्या कहा बैंड बजने वाली है किसी की बैंड बजने वाली है मुझे एक मेडियम साइज बैंड देना थैंक यू बैंड बजेगी इतनी चोटी बैंड इस पे मेरा क्या होगा इतनी बड़ी बैंड इसे तो उठाना भी मुझकिल है अधिया थोड़ा सा काम बागी है बस हो गया सच में और क्या देखो मैं से खौल भी सकता हूं देखा मैंने कहा था ना एकडम सही बांदा है चलो मैं आगे जाता हूं तो दूड़ों यह क्या हो रहा है कहा जा रहा हूं मैं नहीं बिल्ले तो अपनी बैंड बजवाने जा अंडा अमलेट सुना था विल्ला आमलेट पाहली बार देखा यह तो काफी वजन दग रही है चलो मैं कर देखते हैं यह क्या यह यह यहां यह पैर हाँ अब बस इसे टाइट करना है हो गया जलोगी यह तो बहुत बजन है लेकिन मैं और विल्ला कच्छुआ बन गया लग करके स्पीर से हमारा सफर करेंगे समझें थोड़ा बहुत मतलब कुछ नहीं यक्तम मस्त तो चलो अब बिना टाइम वेस्ट के ऊपर चलते हैं यह लो जैकी यह क्या है यह तो बॉंग है बैंड बजगई यह लोगी तुम्हारा क्यामरा मुझे कुछ दिखाई नहीं दे र कपड़े उतारूंगा उनको जमा करूंगा और बिल्ले के बैंड बजाओंगा चल बिल्ले परशुट निकाल और यह कपड़ा अपनी बैंड में फरके उताले रहा बाबाबा पक्रू को करच अमर रहे चलो आके बढ़ो बढ़ी रहा हूं मैं तो रेंग रहा हूं मैं भी और पाबा प्लें तो गया देखते हैं प्लें के अंदर क्या हो रहा है और चिटा मुझे चलो जैक त्यार हो जाओ सबसे तहले तूंगो दोगी कोई बात नहीं मुझे कोई दर नहीं है ओए देखोगी मैं कैसे करता हूं यह क्या बाहर हवा तो बड़ी जेस है कोई बड़ा मज़ा है यहां अरे मुझे बचाओ यह फ्लेट किती उचाईंबर है ओए सॉरी स्वीटी वाट सॉरी इस ओके ओई तो मैं भी ओके यह क्या मुझे बहुत दर लग रहा है हेई हम लग डाइविंग हाई पर पहुच गाए चला चली मैं तो मैं भी ना है अरे कैसे नहीं चलो बहुत जाओ क्योंकि मैं अब कलाबाजिया करूँगी अब देखो मेरी कलाबाजिया अएल आरी ये का गई कंगेवँगाँ को अएल देख लगवाभ तो चला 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 बनातॉटटोगा मेने तोकोडी को तोर्डी अब भी बदोलेगारबाबाबाबाबाबा प्र नातो ठोगगा अब पाडर चला जोलगा अब ट्र को उलगा आख लगा शॉक लगा शॉक लगा शॉक वैप्पी डाइविंग रहा यह पैग तो बड़े काप की चीज है यह क्या मैं तो रेल की पट्री पर जा रहा हूं मुझे बचाओ चलो स्वीटी अब टाइम फॉर सेफ लैंडिंग आज दो वीमान रंवे पर लैंच करते वक्त फिसले वाव लगता है हो गए लैंडिंग लेकिन बाकी के लोग कहा है औरे जैकु मेरी हालत बहुत घराब हो गई मेरे बैंक से पैरेशूट कायब हो गया इसलिए मैं नीचे सब के बल गीरा मुझे शॉक लगया मैं पट्री पर उत्रा तो ट्रेन ने मेरी बैंड बजा दी मैं पूरी तरह हिल गया ओ आम सो सॉरी वारी तो ठीक है येलो मेरी तरफ से शिर्प तुम्हारे लिए लेकिन बीसे ठाइए नहीं मैं कुछ शूट ही नहीं कर पाया अब क्या करें ना वापस नहीं कुदूंगा मैं जा रहा हूं ये सब तुमारी गलती है चलो कोई बात नहीं मुझे भी शूट करने में कोई इंट्रेस्ट नहीं था तो क्यों खुल गया मैंने शूट कहा था झाल